नमस्ते दोस्तों, मैं हूं विशाल, HELPtuber में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप बिहार में रहते हैं तो आसानी से घर बैठे ही अपना बिजली बिल suvidha app के माध्यम से कैसे पेमेंट कर पाएंगे। तो ये वीडियो काफ़ी नॉलेजफुल होने वाला है, तो ये वीडियो अंत तक पूरा ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने suvidha app डाउनलोड करके रखा हुआ है। अगर आपने अभी तक suvidha app डाउनलोड नहीं किया है तो जाइए प्ले स्टोर पर और सर्च कीजिए सुविधा। यहाँ पर आइकन देख सकते हैं suvidha app का, बीच में बिहार का फोटो है, ये सुविधा हिंदी में लिखा हुआ है, इसे डाउनलोड कर लीजिए। तो यहाँ पर फाइनली मैंने डाउनलोड कर लिया है। यहाँ पर मैं इसे खोल देता हूँ। खोलने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह से suvidha app खुलेगा। यहाँ पर आपको फर्स्ट टाइम परमिशन देना होगा कैमरे का, तो आप दे सकते हैं इसमें कोई, और यहाँ पर गैलरी का परमिशन आपको देना होगा क्योंकि यहाँ पर सेव करेगा ये। और यहाँ पर देख सकते हैं कि ढेर सारा यहाँ पर जानकारी दिया जा रहा है, जैसे कि बिजली चोरी से संबंधित शिकायत दर्ज करने के लिए यहाँ पर उपभोक्ता संख्या टोल फ्री नंबर 1912 है और फटाफट काम भी करता है ये जो टोल फ्री नंबर है। यहाँ पर मैंने बहुत सारा कंप्लेन किया है, मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। तो इतना करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं आपको हाईलाइट कर रहा हूँ बिजली बिल की जानकारी एवं भुगतान यहाँ पर दूसरे नंबर पर। यहाँ पर आपको बगल में छोटा सा एरो दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि 2.5% रिबेट, और यहाँ पर नीचे हिंदी में भी बताया गया है, यदि इस ऐप के माध्यम से देय तिथि के भीतर भुगतान किया जाता है तो अपने बिजली बिल पर 2.5% की छूट प्राप्त करें। तो चलिए मैं आपको यहाँ से बता देता हूँ कैसे आपको रजिस्टर करना है। फर्स्ट टाइम बिल डाउनलोड करेंगे आप रिसीविंग भी देख पाएंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ऑप्शन है इंस्टेंट बिल पेमेंट, तुरंत बिना रजिस्टर किए ही बिल पेमेंट कर सकते हैं यहाँ पर क्लिक करके। लेकिन आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, इससे अच्छा है ये दूसरे वाला option view bill receipt and payment, bill रसीद और भुगतान, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कंज्यूमर आईडी मांग रहा है। मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर sbpdcl और nbpdcl दोनों ही यूज़र आसानी से अपने जो रिसिप्ट होता है वहाँ पर आपको उपभोक्ता संख्या सीए नंबर करके ये मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैं अपना उपभोक्ता संख्या डाल देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अपना उपभोक्ता संख्या डाल दिया है और वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि नाम लिख के आ चुका है, नाम एकदम करेक्ट है, यानी कि ये सीए नंबर आपका सही है। ठीक, अगर आपका सीए नंबर डालने पर नाम गलत आता है तो हो सकता है आपने सीए नंबर कंज्यूमर आईडी गलत डाल दिया होगा। और यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना एकदम ज़रूरी है, जिससे आपको एसएमएस प्राप्त होगा। और यहाँ पर ईमेल आईडी नीचे डालना ऑप्शनल है। अगर आप ईमेल आईडी डालते हैं तो उस ईमेल आईडी पर भी कंपनी की ओर से एक मेल जाता है कि आपका जो पेमेंट है वो सक्सेस हो चुका है। तो यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों दोनों डालूंगा।
अगर आपके पास ईमेल आईडी नहीं है तो ईमेल आईडी नहीं डालेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों डाल देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों ही डाल दिया है और नीचे सेव ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है आपको। यहाँ पर देख सकते हैं कि यूजर एडेड सक्सेसफुली और यहाँ पर ओके ऑप्शन के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद फिर से इसी ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना होगा और यहाँ पर देख सकते हैं कि ऊपर हमारा जो कंज्यूमर आईडी है वो जुट चुका है। इसी तरह से आपके पास और भी आपके आस पड़ोस में लोग हैं तो उनका भी यहाँ पर जोड़ करके बिजली बिल पेमेंट कर सकते हैं। बहुत सारे विधि है यहाँ पर पेमेंट करने के लिए। तो यहाँ पर मेरे पास एक ही है तो रामकृत सिंह ऊपर शो कर रहा है, यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि एट हंड्रेड सिक्सटी सिक्स रुपये यहाँ पर जो बिल है वो मौजूद है। ये जो बिल है वो देख सकते हैं आप सितंबर तक का ही है, सितंबर 2020 का। और यहाँ पर देख सकते हैं नीचे मैं आपको हाईलाइट कर रहा हूँ व्यू डाउनलोड बिल, यहाँ से आप अपना बिल देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि जो हमारा नेट पेबल अमाउंट है आठ सौ छः रुपये है और बिल अमाउंट पंद्रह दस दो हज़ार बीस के बाद अगर भरते हैं तो हमको बारह रुपये ज़्यादा देना पड़ेगा। यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ से डाउनलोड बिल के ऊपर अगर आप क्लिक करते हैं तो आपका जो बिल है वो डाउनलोड हो जाएगा पीडीएफ में। तो यहाँ पर मैं पीडीएफ खोल के आपको दिखाता हूँ, ये हमारा जो बिल है वो डाउनलोड हो चुका है। ठीक, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं आपको खपत विवरणी दिखा रहा हूँ आपको कुछ बताने के लिए। यहाँ पर देख सकते हैं ये है खपत विवरणी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सितंबर महीने का जो हमारा बिल है वो यहाँ पर दो सौ संतावन एम डी ए यहाँ पर ऐसे करके आया हुआ है। और देख सकते हैं कि मार्च के बाद डायरेक्ट सितंबर लिखा हुआ है। यहाँ पर देख सकते हैं उसके नीचे मार्च 2020 है और डायरेक्ट सितंबर 2020 है। इसका मतलब क्या है, हमारे यहाँ इस कंज्यूमर आईडी में जो मीटर होता है वो नहीं लगा हुआ था, जिसके कारण छः महीने बाद अनुमानित बिल यहाँ पर मिला है। आप 1912 पर कंप्लेन करते हैं तो वहाँ पर मुझे पता चला कि जो ये बिल है अनुमानित बिल है और मीटर नहीं लगा हुआ था, इसलिए जो बिल निकालने वाला आता है वो बिल नहीं निकाल रहा था। ये पूरे बिहार में ये बिल रोक दिया गया था जिनका यहाँ पर मीटर नहीं लगा हुआ था। तो आपका भी अगर ऐसा है और आपका मीटर नहीं लगा हुआ, बिल छः छः महीना पर आ रहा है तो 1912 पर कॉल करके अपना मीटर लगवा सकते हैं, कंप्लेंट डाल सकते हैं। एक या दो दिन में आपका मीटर लग जाएगा। ठीक, और आपको कोई भी पैसा, कोई भी शुल्क नहीं देना है मीटर लगाने वाले जो आएंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं कि राज्य सरकार का जो अनुदान है आठ सौ निन्यानवे रुपये पचास पैसे और देख सकते हैं आठ सौ छाछठ रुपये हमारा बिल है। और यहाँ पर 25 तारीख तक हमारा जो बिल है वो देख सकते हैं दो सौ अठहत्तर रुपये और उसके बाद तो आठ सौ नवासी रुपये बिल हो जाएंगे।
ठीक, तो हम इसलिए ये बिल भरना चाहते हैं, ज़्यादा बिल नहीं देंगे हम। इसे मैं बैक कर लेता हूँ। हमारा जो बिल है वो पीडीएफ में है और डाउनलोड हो चुका है, हमारे गैलरी में है। आप चाहें तो इसे प्रिंट भी करा सकते हैं, लेकिन प्रिंट कराने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पर मैं बैक कर लेता हूँ और यहाँ से रिसिप्ट अगर देखेंगे तो फ़िलहाल मार्च का रिसिप्ट दिखाएगा, क्योंकि मेरा जो पिछला रिसिप्ट है वो मार्च का है, व्यू डाउनलोड रिसिप्ट के ऑप्शन से। तो यहाँ पर जो आठ सौ छियासठ रुपये बिल है उसको पेमेंट करना है, तो यहाँ पर पे बिल के ऊपर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर मेरा मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और यहाँ पर आप जितना चाहें उतना बिल भर सकते हैं, लेकिन आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। फिर भी यहाँ पर जो चार्जेस हैं वो आपको देने पड़ जाएंगे, इसलिए मैं पूरा बिल भरूंगा। पे बिल के ऑप्शन पर फिर से यहाँ पर नीचे है, क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ये जो पेज है वो रीडायरेक्ट करेगा बिल डेस्क के पेज के ऊपर। यहाँ पर ओके ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको कोई भी बैक बटन क्लिक नहीं करना है। ये तो दोस्तों फाइनली यहाँ पर जो बिल डेस्क का पेज है वो खुल चुका है, रीडायरेक्ट हो चुका है बिल डेस्क के पेज पर। यहाँ पर आपको ढेर सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे पेमेंट करने के, जैसे quick pay, credit card, debit card, debit card plus ATM pin, internet banking, QR और यूपीआई। दोस्तों मैं आपको यहाँ पर डेबिट कार्ड के माध्यम से बताऊंगा, जो कि तीसरा वाला ऑप्शन है, क्योंकि आजकल सभी लोगों के पास एटीएम कार्ड हो गया है। ठीक, आपके अकाउंट में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए ओटीपी आने के लिए। तो यहाँ पर मैं डेबिट कार्ड के ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर Visa, master card, Maestro card और रुपे कार्ड यहाँ पर सपोर्ट करता है। यहाँ पर देख सकते हैं कार्ड नंबर जो कि 16 अंकों का होता है वो यहाँ पर पड़ेगा यहाँ पर, और उसके बाद यहाँ पर एक्सपायरी मंथ डाल देना है, एक्सपायरी डेट, किसी किसी में वैलिड अप टू या फिर वैलिड थ्रू लिखा होता है। और C V V C V C होता है जो कि आपके कार्ड के पीछे तीन अंक होता है, वो सी वी वी या फिर सी वी सी कहते हैं। उसके बाद कार्ड होल्डर नेम डाल देना है, जिसका कार्ड है उसका यहाँ पर नाम डाल देना है, जिसके अकाउंट नंबर से ये कार्ड जुड़ा हुआ है। ऐसा नहीं कि जिसका बिजली बिल पेमेंट कर रहे हैं उसका नाम यहाँ पर डाला जाएगा, जिसके कार्ड से पेमेंट हो रहा है उसका नाम यहाँ पर डाला जाएगा। ठीक, और उसके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा और वो ओटीपी डालेंगे तो ये पेमेंट सक्सेस हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं अपना कार्ड नंबर सब कुछ फिल कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने card number, expiry date, month और यहाँ पर सी वी वी नंबर डाल दिया है। कार्ड होल्डर नेम में मैंने अपना नाम डाला है क्योंकि जो ये कार्ड है वो मेरा है। ठीक, और आप नीचे जाएंगे, यहाँ पर देख सकते हैं कि सेव दिस कार्ड, यहाँ पर टिक करेंगे तो ये जो कार्ड होगा वो सेव हो जाएगा। आपके अगले पेमेंट के लिए यहाँ पर ईमेल एड्रेस कुछ डालना होगा, तो आपको यहाँ पर टिक नहीं करना है, सेव नहीं करना है, क्योंकि आप अगला पेमेंट करेंगे तो फिर डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो यहाँ पर मैं पेमेंट के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि पेमेंट लोड हो चुका है और यहाँ पर देख सकते हैं कि बैंक का जो पेज है वो खुल चुका है। अब आपको ओटीपी आएगा, आपका जो कार्ड जुड़ा हुआ है जिस अकाउंट से, तो देख सकते हैं कि ओटीपी यहाँ पर आ चुका है। यहाँ पर मैं ओटीपी डाल देता हूँ eight one eight zero five six, eight one eight zero five six और यहाँ पर ओटीपी मेरा करेक्ट है। अब सबमिट के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर मेरे अकाउंट से इतने पैसे कट जाएंगे और जो पेमेंट है वो सक्सेस हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि ट्रांजैक्शन जो स्टेटस है वो यहाँ पर सक्सेस हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ट्रांजैक्शन स्टेटस सक्सेस हो चुका है और 866 रुपये का पेमेंट हो चुका है। कंज्यूमर आईडी सब कुछ यहाँ पर बिल नंबर सब कुछ शो कर रहा है और यहाँ पर अकाउंट से पैसे कट गए हैं, इसकी एसएमएस आ चुका है। ठीक, तो यहाँ पर अब मैं होम ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और ओके ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और फिर से view bill receipt and payment के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करता हूँ और कंज्यूमर आईडी के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं कि जो मेरा पेमेंट है वो सक्सेस हो चुका है, लेकिन अभी शो कर रहा है। देखते हैं कि क्या ये रिसिप्ट अभी अभी मिल जाएगा हमको। तो व्यू डाउनलोड रिसिप्ट के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद अभी यहाँ पर देख सकते हैं कि तीन सौ रुपये का पुराना बिल ही दिखा रहा है। आपको दो से तीन दिनों के अंदर यहाँ पर आपको नया जो आपने आज बिल पेमेंट किया है वो यहाँ पर अपडेट हो जाएगा। तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं कि अभी मेरा पेमेंट हो चुका है और मेरा कुछ भी शो नहीं कर रहा है यहाँ पर रिसिप्ट के ऊपर, या फिर वेबसाइट के ऊपर भी चेक करेंगे तो कुछ भी अभी शो नहीं करेगा, बिल उतना का उतना ही दिखाएगा। लेकिन दो से तीन दिनों के अंदर आपका यहाँ पर वेबसाइट के ऊपर अपडेट हो जाएगा। तो उम्मीद है कि आपको ये मेथड काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कीजिएगा और पसंद नहीं आया तो डिसलाइक कीजिएगा। और मैंने पहले ही बता दिया है कि अगर आपका मीटर नहीं लगा हुआ है तो आपको कैसे कंप्लेन करना है। उन्नीस सौ बारह जो कि टोल फ्री नंबर है वहाँ पर आपको कंप्लेन करना है और आपका मीटर लग जाएगा, जिससे आपका बिल जो है वो हर महीने आने लग जाएगा। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी अगले नए वीडियो में।